बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं विजय कुमार सिन्हा, उन्होंने आपत्ति भी जताई। उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं होता है और ठीक जिस तरीके से हंगामा बढ़ा, फिर सदन की कार्रवाई को स्थगित कर दिया गया और उसके ठीक बाद देखिए आप कि तेजस्वी यादव राजभवन मार्च पर निकल गए हैं। उनके साथ उनके बड़े भाई तेज प्रताप यादव हैं, उसके साथ साथ माले के विधायक है और तमाम आर जे डी के नेता हैं। आप हुजूम देख सकती हैं, हमारे दर्शक जो है वो टी वी स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरीके से भारी संख्या में उनके साथ लोग हैं, पुलिस प्रशासन है और लगातार वो राजभवन की तरफ आगे बढ़ते जा रहे हैं।
बिल्कुल
हालांकि आगे सुरक्षा के भी पैमाने तय किए गए हैं, सुरक्षा में जो गार्ड हैं वो भी तैनात है। अब आगे किस तरीके की तस्वीरें निकल कर आती हैं, आगे किस तरीके से होता है, ये तो अब जैसे ही वो राजभवन के नजदीक पहुंचेंगे फिर वहां से होगा। लेकिन वाकई में जिस तरीके से शराबबंदी को लेकर तेजस्वी यादव इन दिनों हमलावर हैं सरकार के ऊपर और जिस तरीके से मंत्री रामसूरत राय पर जो गंभीर आरोप लगे हैं और उसके बाद तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से आज जो सुबह में शर्मिला प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने साफ तौर पर कहा कि मंत्री रामसूरत राय ने चैलेंज किया था, उनका चैलेंज मंजूर है और वो तमाम हम सबूत अब लाएंगे जिसके तहत हम ये बताएंगे।
जी, बिल्कुल
तेजस्वी यादव ने कहा है कि मंत्री रामसूरत राय का उनके स्कूल से संबंध है, क्योंकि मंत्री रामसूरत राय ने सीधे तौर पर कहा था कि जिस स्कूल से शराब मिली थी, जिस कैंपस से शराब मिली थी, उनसे उसका उनका कोई लेना देना नहीं है, वो जो स्कूल है वो कोई और चला रहा है और ये स्कूल उनके भाई का है।
बिल्कुल
जबकि तेजस्वी यादव का सीधे तौर पर ये कहना है कि स्कूल के जो संस्थापक हैं वो रामसूरत राय हैं, उनके भाई जो हैं वो व्यवस्थापक हैं और रामसूरत राय उस स्कूल में बार बार जाते हैं और कोई भी बड़ा कार्यक्रम होता है वहां पर हिस्सा लेते हैं और वो तस्वीरें भी तेजस्वी यादव ने शेयर की हैं।
जी। अविनाश, जैसे जैसे तेजस्वी यादव ने अविनाश जैसे तेजस्वी यादव ने आज सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ये भी खबरें आ रही हैं कि तीन बजे के करीब राम सूरत राय, जिस पे आरोप लग रहा है, मंत्री जो हैं बिहार सरकार के, वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं।
बिल्कुल
क्या लगता है, क्या कुछ सफाई पेश करने वाले हैं राम सूरत राय?
अब बिल्कुल देखिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस तीन बजे रामसूरत राय की भी है और लगातार हम dtvbharat पर ये खबर चला रहे हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी हम अपने दर्शकों को दिखाएंगे किस तरीके से क्या कुछ है। देखिए, सीधे तौर पर जो तेजस्वी यादव ने आरोप लगाए थे इससे पहले भी मंत्री रामसूरत राय पर, उसके बाद नेता प्रतिपक्ष के आरोपों पर मंत्री रामसूरत राय ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस पिछले दिनों की थी और उसका जवाब दिया था।
बिल्कुल
उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि उनके भाई से अब उनका कोई सरोकार नहीं है, उनके भाई की का ये मामला है, उनके भाई उस चीज को देख रहे हैं, उनका स्कूल है, इस तरीके से उन्होंने बातें कही थी। हालांकि अब ये देखने वाली बात होगी कि आज जिस तरीके से तेजस्वी यादव ने जो तस्वीर दिखाई है, जिस तरीके से उन्होंने और गंभीर आरोप लगाए हैं, उस पर मंत्री रामसूरत राय क्या कुछ कहते हैं, किस तरीके से इस पर देखते हैं, ये तो अब जब तीन बजे उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तब बातें स्पष्ट हो पाएंगी।
जी
शर्मिला।
बिल्कुल अविनाश, जिस तरीके से तेजस्वी यादव लगातार इस मुद्दे को कई दिनों से उठा रहे हैं, लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और राम सूरत राय के इस्तीफे की मांग कर रहे हैं, और आज भी सदन में तेजस्वी यादव ने यह मुद्दा उठाया और सरकार पर गंभीर ना होने का आरोप लगाया। अविनाश।
अब बिल्कुल देखिए, सरकार के ऊपर भी लगातार तेजस्वी यादव आरोप लगाते रहे हैं, सीधे तौर पर चाहे कई मुद्दे हों, शराबबंदी का जो मुद्दा है वो बहुत बड़ा मुद्दा है बिहार में, क्योंकि बिहार में पूर्ण शराबबंदी लागू है।
बिल्कुल
बावजूद इसके कई जगहों पर जब छापेमारी की जाती है तो ट्रक के ट्रक शराब मिलते हैं। अभी कल की बात कर लें शर्मिला, तो नालंदा या फिर बेतिया की हम बात कर लें, इन जगहों पर इसके साथ साथ कई और जगहों से भी शराब जो है वो बरामद हुई है। पुलिस ने भारी संख्या में शराब यहाँ से बरामद की है। आपको बता दें कि जिस तरीके से आज जो सदन की कार्रवाई चलनी थी उससे ठीक पहले सुबह सुबह नौ बजे ही तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आ, मंत्री रामसूरत राय पर गंभीर आरोप लगा डाले। और इसके बाद जो है आ, उस जैसे ही वो सदन पहुंचे, सदन में जोरदार हंगामा हुआ शराबबंदी को लेकर और भी जो तमाम मुद्दे रहे उसको लेकर। सदन में तेजस्वी यादव ने यहाँ तक कह दिया कि जब हमारे सवालों का जवाब ही नहीं दिया जाएगा, जब विपक्ष के जो सवाल हैं उसको सुना ही नहीं जाएगा, तो फिर विपक्ष का सदन में रहने की, की का कोई औचित्य ही नहीं बनता है, हम सब बायकॉट करते हैं।
बिल्कुल
और इसके बाद से आ, सवाल जवाब भी थोड़ी देर हुए, लेकिन उसके बाद का जो सदन की कार्रवाई है उसको स्थगित करना पड़ गया। और ठीक जैसे ही सदन की कार्रवाई स्थगित की गई, वहां से निकलकर तेजस्वी यादव राजभवन मार्च की तरफ मार्च कर रहे हैं। और आपसे कुछ देर के बाद जब वो राजभवन पहुंचते हैं तब तस्वीरें क्या होंगी ये भी देखना होगा।
बिल्कुल
शर्मिला।
बिल्कुल अविनाश, तो तेजस्वी यादव अपने बड़े भाई तेज प्रताप यादव बड़े हुजूम के साथ राजभवन मार्च कर रहे हैं और कुछ ही देर में वो राजभवन पहुंचने वाले हैं। उसके बाद की भी तस्वीरें dtvbharat लगातार आपको दिखाते रहेगा। लेकिन फिलहाल हम आपको बता दें कि तेजस्वी यादव रामसूरत राय को लेकर लगातार हमलावर नजर आते रहे और लगातार उनके इस्तीफे की मांग करें। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया अविनाश।
तो बिल्कुल आपको बता दूं, राम सूरत राय के मामले को लेकर के लगातार अब सियासत तेज हो गई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। अब तक हमारे सहयोगी शर्मिला के साथ आप देख रहे थे। बड़ी खबर आ रही है सीधे राजभवन पर। अब राजनीति करने निकल चुके हैं नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव, जो कि साफ तौर पर दो हज़ार चौदह मामले में दो दिन पहले तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बड़ा खुलासा किया था और रामसूरत राय, बिहार सरकार के मंत्री रामसूरत राय के भाई के स्कूल में शराब मिला था और उस मामले को लेकर के अब मंत्री की कहीं ना कहीं नेता प्रतिपक्ष इस्तीफे की मांग कर रहे हैं और लगातार इस्तीफे को लेकर के अब वो राजभवन निकल चुके हैं। हालांकि जिस तरीके से सुबह की कार्रवाई की बात करें तो सदन में कार्रवाई चल रही थी और विपक्ष ने आज जमकर हंगामा किया और हंगामे के बीच अब सदन स्थगित है और सदन से निकलते ही नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अब राजभवन के लिए निकल चुके हैं। वो लगातार मंत्री के इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। हालांकि दूसरे इसके अलग देखें तो एक दिन पहले यानी कि शुक्रवार को मंत्री ने मुजफ्फरपुर में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा था कि अगर मैं दोषी पाया गया तो मैं मंत्री पद से ही इस्तीफा नहीं दूंगा, बल्कि अपनी जिंदगी से भी इस्तीफा दूंगा और इसके लिए उन्होंने बड़ी बात कही थी। तो बिल्कुल आपको बता रहे हैं सीधे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव और अपने कुनबे के साथ, उनके साथ उनके बड़े भाई तेज प्रताप यादव भी हैं, वो राजभवन निकल चुके हैं और सीधे तौर पर जो उनके साथ जो कार्यकर्ता है, राजद के जो विधायक है, राजद के जो नेता है, वो लगातार विरोध में, सरकार के विरोध में नारे भी लगा रहे हैं और राजभवन के लिए निकल चुके हैं। तो सीधे तौर पर आपको बता दें कि इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव अपने कुनबे के साथ राजभवन निकले हैं और बिहार सरकार के मंत्री रामसूरत राय के इस्तीफे की मांग कर रहे हैं और ये इस्तीफे की मांग दो हज़ार चौदह के हुए एक मामले को लेकर के है। दरअसल उन्होंने साफ तौर पर दो दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और बिहार सरकार में कई ऐसे मंत्रियों पर गंभीर आरोप लगाए थे और उन्होंने कहा था कि बिहार सरकार जो है वो शराबबंदी के बावजूद भी इस मामले में पूरे तरीके से संलिप्त है। और अब उन्होंने नेता प्रतिपक्ष ने साफ तौर पर गंभीर आरोप लगाते हुए एक मंत्री के मंत्री के इस्तीफे की मांग की और हमारे साथ हमारे संपादक राजेश सर जुड़े, हम उनसे जानेंगे। सर, मंत्री के इस्तीफे की लगातार मांग हो रही है और नेता प्रतिपक्ष अब तो उग्र हो गए हैं।
बिल्कुल, तेजस्वी ने जिस तरह से गंभीर आरोप लगाए हैं और उस आरोप के साथ ही रामसूरत राय जो राजस्व मंत्री हैं उनकी मुश्किल बढ़ गई है।
बिल्कुल
जिस तरह से आपको बता दें, शराब मामले पर लगातार सरकार को घेरने का काम करता रहा है विपक्ष और आज सदन जैसे ही शुरू हुआ वैसे ही शराबबंदी के मसले पर एक बार फिर तेजस्वी आज हमलावर हुए। आज सवेरे भी वो मीडिया से मुखातिब हुए थे, उस वक्त भी उन्होंने अपने तेवर स्पष्ट दिखा दिए थे कि अब आगे आने वाले दिनों में या सदन के अंदर या सदन के बाहर, यानी कह सकते हैं सड़क से लेकर संसद तक या संसद से लेकर सड़क तक सरकार को घेरने का काम करेगा विपक्ष।
बिल्कुल
और तेजस्वी यादव अब वहां से अपने सदन से निकल चुके हैं और सीधे राजभवन की ओर मार्च कर रहे हैं। सैकड़ों की संख्या में उनके साथ कार्यकर्ता हैं, विधायक हैं और वो लगातार इस मसले पर घेर रहे हैं।
बिल्कुल।
उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगाया है। उन्होंने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस जब किया था अपने आवास पर, उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि रामसूरत राय जो कि राजस्व मंत्री हैं, उनके खिलाफ उनके पास पूरे पुख्ता सबूत हैं और सबूत के साथ हम हैं। उन्होंने आरोप लगाया है कि जो स्कूल है और
लेकिन मंत्री को सुना जाए सर तो मुजफ्फरपुर में मंत्री कहते हैं कि अगर मैं इस मामले में दोषी हूं तो मैं अपनी जिंदगी से भी इस्तीफा दे दूंगा, मंत्री पद तो अलग बात है, उन्हें पूछना भी नहीं पड़ेगा।
नहीं, कल कल उन्होंने बयान दिया था और कल हम लोगों ने उनके इस बयान को दिखाया भी था, लेकिन उसके बावजूद आज सवेरे जैसे ही सुबह हुआ है, तड़के ही तो तेजस्वी यादव आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सरकार को कटघरे में खड़ा किया है।
बिल्कुल
सदन जैसे ही खुला है वैसे ही आर जे डी के तमाम विधायक वेल में आए हैं और हंगामा शुरू हो गया है। सरकार की तरफ से और विधानसभा अध्यक्ष लगातार समझाने की कोशिश करते रहे, लेकिन विपक्ष मानने को तैयार नहीं है और सिर्फ और सिर्फ एक ही सवाल वो कर रहा है कि इस पूरे मसले पर मुख्यमंत्री जवाब दें और जो संबंधित मंत्री हैं रामसूरत राय, उनका इस्तीफा, और इस इस्तीफा से कम पर विपक्ष मानने को तैयार नहीं है।
बिल्कुल
इसी मसले को लेकर जब सदन में उनकी बात नहीं सुनी गई तो राज्यपाल के दरवाजे पर दस्तक दी है और लगातार वो वहां पहुंच रहे हैं। बड़ी संख्या में उनके कार्यकर्ता भी आज उनके साथ मार्च कर रहे हैं। उन्होंने जो सवाल उठाया है, उन्होंने कहा कि हमारे पास जो सबूत है उस आधार पर मंत्री को इस्तीफा देना होगा और मुख्यमंत्री इसके लिए जवाबदेह हैं।
बिल्कुल।
उन्होंने सीधा सीधा आरोप लगाया है कि जो स्कूल है, जहां पर इस स्कूल के कैंपस में जो शराब बरामद हुआ है, उनका हालांकि रामसूरत राय कहेंगे उनका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि ये जमीन जो है लीज पर दी गई है। और इस, उसी को आधार बनाते हुए तेजस्वी यादव ने कहा है कि अगर लीज पे दी गई है तो एग्रीमेंट पब्लिक करें, लोगों को बताएं।
लेकिन सर कहीं ना कहीं ये नहीं लगता है कि जिस तरीके से रामसूरत राय ने कहा था कि शनिवार को यानी कि आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और पूरा सबूत जो है वो पेश करेंगे, अपनी गुनाह बेगुनाही का सबूत पेश करेंगे, लेकिन ऐसे में उससे पहले नेता प्रतिपक्ष ने और उनके कुनबे ने जो एक रणनीति शुरू कर दी है, कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता है कि जिस तरीके से शिक्षा मंत्री जो बने थे और उनके ऊपर जब भ्रष्टाचार का आरोप लगा था तो वो मंत्री पद इस्तीफा दे दिए थे, कहीं रामसूरत राय के साथ भी ऐसा हो?
बिल्कुल यही दबाव और यही रणनीति के तहत तेजस्वी यादव और विपक्ष के जो नेता हैं, प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव और आर जे डी के तमाम नेता इसी किसी लाइन लेंथ पर चल रहे हैं और वो दबाव बनाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को अपने दबाव में लेना चाहते हैं।
बिल्कुल
और वो बता रहे हैं, वो लगातार कह रहे हैं कि ज्यादातर मंत्रिमंडल में जो लोग हैं वो भ्रष्टाचारी हैं, दागी हैं, उन पर कई आरोप हैं और वैसे लोग कैसे सुशासन का दावा कर सकते हैं, वैसे लोग कैसे मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं।
बिल्कुल हम तस्वीरें देख रहे हैं, साफ तौर पर लगता है कि नेता प्रतिपक्ष को रोक दिया गया। हम एक बार चाहेंगे कि पूरी तस्वीर दिखाया जाए। दरअसल नेता प्रतिपक्ष सदन से निकले हैं और वो राजभवन जा रहे थे, लेकिन उससे पहले उनको शायद रोक दिया गया है और यहाँ पे प्रशासन भी दिख रही है किस तरीके से वो वहां रुक गए हैं और वो राजभवन की तरफ जा रहे थे, लेकिन इस बीच लगता है कि प्रशासनिक जो अधिकारी हैं वहां कुछ लोग पहुंचे हुए हैं और रोक दिया गया है नेता प्रतिपक्ष और उनके साथ जितने भी नेता हैं। आप देख सकते हैं कि माले के भी नेता उनके साथ में दिख रहे हैं, उनके भाई हैं तेज प्रताप यादव, सभी लोग यहां रुक गए और वो लगातार नारेबाजी कर रहे हैं, यानी कि उनको राजभवन जाने से रोक दिया गया है।
नहीं, इससे आपको बता दें, उन्हें राजभवन जाने से अभी क्योंकि राज राज्यपाल से मिलने से पहले उन्हें अनुमति लेनी होती है, लेकिन वो राज राजभवन के बाहर जो गोलंबर है वहां पर वो पूरी तरह से वो लोग धरने पर बैठ गए हैं और तमाम विधायक बैठे हुए हैं और तमाम उनके कार्यकर्ता हैं आर जे डी के, वो आज बैठ गए हैं और इसी मसले पर वो कह रहे हैं कि अब उन्हें इस्तीफा देने की जरूरत है, क्योंकि जो आरोप लगे हैं वो काफी संगीन आरोप हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
जो स्कूल है वो स्कूल उनके पिताजी के नाम पे है और जो रामसूरत राय कह रहे हैं कि हम हमारा कोई लेना देना नहीं, हमने लीज पे दिया है, तो इस आधार पर तेजस्वी ने कहा है कि जब लीज पे आपने दिया है तो फिर वो बिजली बिल जो कि इन्हीं के नाम पे है, मंत्री जो रामसूरत राय हैं उनके नाम पर बिजली बिल जा रहा है, और इसको आधार बनाते हुए तेजस्वी यादव ने अभी अभी राजभवन मार्च किया और राजभवन के दरवाजे के सामने वो बैठ गए हैं और उनके साथ तमाम आर जे डी के जो विधायक हैं और कार्यकर्ता हैं वो बड़ी संख्या में वहां पर बैठे हुए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
अब उन्हें इंतजार है कि राज्यपाल कब उन्हें अंदर जाने की अनुमति देते हैं, उसके बाद वो अपनी बात रखेंगे। लेकिन जो मेवालाल का मसला था उसी मसले को आधार बनाते हुए वो पूरी तरह से सरकार को दबाव में लेना चाहते हैं। हालांकि कल मुजफ्फरपुर में रामसूरत राय ने कहा था कि हम इस पूरे मसले पर जब भी अगर मेरे ऊपर आरोप है, अगर कोई आरोप सिद्ध कर देगा तो मैं इस्तीफा दे दूंगा और राजनीति से संन्यास भी ले लूंगा। लेकिन अभी जो सदन जैसे ही आज शुरू हुआ है, खुला है, उसके बाद विपक्ष का जो तेवर था उस तेवर को देखते हुए आप कह सकते हैं कि प्रतिपक्ष पूरी तरह से हावी है और सत्ता पक्ष यहाँ दबाव में नजर आ रहा है और खुद मुख्यमंत्री के पास कोई जवाब बनता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि ये दूसरी घटना है। इससे पहले जो शिक्षा मंत्री बने थे मेवालाल चौधरी को इस्तीफा देना पड़ा था और उसी लाइन लेंथ को अपनाते हुए तेजस्वी यादव ने आज फिर सदन से सीधे सड़क की ओर मार्च किया और सीधे राजभवन के दरवाजे पर पहुंच गए हैं।
बिल्कुल। तो तेजस्वी यादव ने सीधे सदन से अब सड़क की ओर रुख किया है और वो राजभवन पहुंच रहे हैं। और बता दें साफ तौर पर जिस तरीके से इससे पहले शिक्षा मंत्री मेवालाल चौधरी जो थे, जिनके दबाव के बाद उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था, ऐसे में एक बार फिर से जो विपक्ष है वो लगातार दबाव बना रहा है और मंत्री के इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। हालांकि ये देखने वाली बात होगी कि स्थिति क्या होती है, लेकिन जिस तरीके से अगर आरोप प्रत्यारोप की बात की जाए तो नेता प्रतिपक्ष ने साफ तौर पर मंत्री के ऊपर जो आरोप लगाए हैं, उनका कहना है कि स्कूल जो है वो स्कूल का जो बिजली बिल है वो मंत्री के नाम पे आता है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि स्कूल के संस्थापक और उसके भाई लालकांत शर्मा व्यवस्थापक हैं और मामले में अमरेंद्र कुमार को गिरफ्तार किया गया है जो कि इस विद्यालय के शिक्षक हैं। स्कूल में ये आठ नवंबर दो हज़ार चौदह का मामला है और उसके बाद से हालांकि जिस तरीके से हमने जो खबरें भी कल दिखाई थी कि मुजफ्फरपुर में जो मंत्री हैं रामसूरत राय, उन्होंने पत्रकारों से भी बातचीत किया था, dtvbharat से भी उन्होंने बातचीत की और इस दौरान उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि वो इस मामले में पूरी तरीके से बेगुनाह है, वो किसी भी तरीके के मामले में संलिप्त नहीं है, क्योंकि इसमें तेरह लोगों के ऊपर आरोप लगे थे जिसमें एक महिला भी थी और उसका भी नाम खुद उन्होंने जिक्र किया था। हालांकि उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि इस मामले में वो किसी भी तरीके से जुड़े अगर होंगे या फिर उनके ऊपर अगर आरोप लगता है तो वो साफ तौर पर मंत्री पद से इस्तीफा नहीं देंगे, बल्कि वो अपनी जिंदगी से भी इस्तीफा दे देंगे। और बड़ी बात उन्होंने कही, मैं चाहूंगा कि एक बार जरा सा उन तस्वीरों को भी दिखाया जाए। दरअसल मुजफ्फरपुर में जो रामसूरत राय ने बयान दिया था, एक बार जरा सा उस बयान को भी हम सुनेंगे। लेकिन जिस तरीके से तस्वीर साफ तौर पर आई है, उस साफ तौर पर देखेंगे कि किस तरीके से आज नेता प्रतिपक्ष जो है सदन में निकल। लेकिन उससे पहले उस बयान को भी सुनते हैं जो कि कल रामसूरत राय ने मुजफ्फरपुर में कहा था।
नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी राम सूरत राय के भाई पर एफ I R हुआ है, तो इस्तीफा राम सूरत से क्यों, मेरा ये सवाल है पहला नंबर। दूसरा नंबर कि एफ I R तेरह लोगों पर हुआ है, उसमें मेरे भाई के ऊपर ये आरोप है कि ये परिसर के मालिक हैं, यानी जमीन के मालिक हैं। क्या जमीन के मालिक होने से क्या गुनाह है कि वो एफ I R में संलिप्तता उनकी है? यह अनुसंधान का विषय है, अनुसंधान जारी है। तमाम उसमें वैसे लोग पकड़ाए हैं जो आर जे डी के लोग हैं, और खुले तौर पे मैं कहना चाहूँगा जो उसमें अमरिंदर कुमार जो संचालक है, जो विद्यालय किराए पर लिया था, और उसमें वो दारू जो खाली करवा था ऑन स्पॉट, वो लड़का पकड़ाया भी है, उसकी बाइक भी पकड़ाई है, उसके साथ उसके रिश्तेदार दिलीप कुशवाहा भी पकड़ाए हैं, और उनके साथ एक मोहम्मडन लड़की है जिसका नाम अजमेरी खातून है, अजमेरी खातून पकड़ाई है, और राम लखन राय पकड़ा है।
अजमेरी खातून।
तमाम आर जे डी के लोगों के द्वारा दारू का कारोबार किया जा रहा है, उसमें संलिप्तता हो तो नेम्ड एफ I R है। तो मैं अपने विपक्ष के नेता श्री तेजस्वी यादव से जिसे कहना चाहूंगा कि आप अपने दल के लोगों से जांच करा के मांग ले, और जिन व्यक्ति का नाम जिक्र किया गया है और मोटर एक्ट के तहत वो जितने भी गाड़ियां की नंबर है वो भी जांच में आ गया, किसके नाम से, कहाँ का रहने वाला व्यक्ति है, तो जांच करके पड़ताल करके तब बोले कि राम सूरत राय अगर दोषी है तो इस्तीफे का इंतजार न करे। अगर जिस दिन राम सूरत राय पर इस्तीफे जानकारी आ जाएगा कि राम सूरत जी दारू के संलिप्तता के कारोबार में हैं, तो उसके कहने से पहले मैं इस्तीफा दे दूंगा। और मैंने तो ये भी कहा है कि इस्तीफा मंत्रिपरिषद से मैं जीवन से इस्तीफा दे दूंगा, यानी ये बहुत बड़ी बात मैंने कहा है। जिस चीज को अगर उनको समझदारी है तो समझ सकते हैं। और एक एक विषय का जवाब मैं कल पटना प्रेस करके साक्ष्य के साथ मैं दूंगा कि कहीं से हमारे भाई की संलिप्तता नहीं है, न मेरे परिवार का संलिप्तता है, न मेरा संलिप्तता है, क्योंकि हम लोग एक मध्यम वर्गीय किसान हैं, अनेकों जगह जमीन है, अनेकों जगह किराया पर कारोबार चलता है, जो जांचने का विषय है, परखने का विषय है, अनुसंधान का विषय है, पुलिस अनुसंधान कर रही है।
तो बिल्कुल आपको बता दूं कि नेता प्रतिपक्ष साफ तौर पर बिहार सरकार के मंत्री रामसूरत राय को घेरने के लिए अब निकल चुके हैं। उनके इस्तीफे की लगातार मांग हो रही है। ऐसे में आज पटना में रामसूरत राय प्रेस कॉन्फ्रेंस की भी बात कही है उन्होंने और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करने वाले हैं। लेकिन जिस तरीके से फिलहाल विपक्ष जो है वो लगातार मंत्री पर आरोप लगा रहा है, ऐसे में क्या तस्वीरें खुल करके सामने आती है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल एक बार फिर से चलेंगे हम अपने संपादक सर के पास और उनसे जानेंगे, सर किस तरीके से ये जो तस्वीरें उभर के आ रही है और जिस तरीके से हमने अपने दर्शकों को सुनाया कि उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि अगर मैं आरोपी हूं तो मैं जिंदगी से इस्तीफा ले लूंगा।
उनका जो बयान आया है वो कहीं ना कहीं एक इमोशनल कार्ड है। उस इमोशनल कार्ड को उन्होंने खेला है कि अगर मेरे ऊपर कोई भी गंभीर इस तरह के आरोप हैं तो सिर्फ मंत्री पद से ही इस्तीफा नहीं, हम राजनीति से भी संन्यास ले लेंगे और जिंदगी से भी इस्तीफा देंगे।
बिल्कुल
इस तरह का बयान जब भी कोई व्यक्ति देता है तो वो इमोशनल कार्ड खेलता है, लेकिन पॉलिटिक्स में इस तरह के इमोशनल कार्ड नहीं चलते हैं।
बिल्कुल
विपक्ष का जो आरोप है और उस आरोप को अब तक जिस पार्टी की अगर लाइन देखी जाए और जे डी यू की लाइन देखी जाए, साथ ही साथ नीतीश कुमार की जो कार्यशैली है उस कार्यशैली को अगर देखा जाए, इससे पहले आपने भी बताया और पूरे बिहार और देश दुनिया को पता है कि मेवालाल मेवालाल चौधरी को इस्तीफा देना पड़ा होगा। हम उससे भी पहले ले जाएंगे आपको दो हज़ार पाँच में जब नीतीश जी, आपको बता दें गांधी मैदान में जब वो शपथ ले रहे थे और उस वक्त जीतन राम मांझी को मंत्री बनाया गया था और जैसे ही गांधी मैदान से वो अपने आवास निकलने वाले थे, इस बीच मीडिया ने यह खबर चलाई कि उनके ऊपर भी आरोप हैं और उस आरोप को देखते हुए जीतन राम मांझी जब अपने आवास पहुंचे थे उतना देर में ही ये तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के अंदर मुख्यमंत्री ने उनका इस्तीफा ले लिया था। लेकिन मेवालाल चौधरी वाले मसले पर अगर देखा जाए तो एक नहीं कई दिन लग गए मेवालाल चौधरी से इस्तीफा लेने में। आज जिस तरह से विपक्ष ने यह सवाल उठाया है, रामसूरत राय पर जिस तरह से गंभीर आरोप लगाए गए हैं और रामसूरत राय ने भी प्रतिक्रिया में दी है कि अगर मेरे ऊपर इस तरह के कोई भी चार्ज हैं और सिद्ध हो जाते हैं तो मैं इस्तीफा दे दूंगा और साथ ही साथ राजनीति से भी संन्यास ले लूंगा। कहने से और और करने में दोनों में फर्क होता है। सवाल यह है कि जो मुख्यमंत्री कहते हैं राजनीति में सूचिता होनी चाहिए, लेकिन वो सूचिता यहाँ नजर नहीं आ रही है। क्या अगर इस तरह के आरोप हैं और इतनी बड़ी इतनी जब सरकार चल रही है, इतना जब अपना इनका सी I D है, इनका अपना सिस्टम काम कर रहा है, क्या इन्हें पता नहीं था कि रामसूरत राय पर इस तरह के आरोप हैं? और अगर आरोप हैं तो क्या मंत्री अगर कह रहे हैं कि मेरे ऊपर इस तरह के कोई भी आरोप है, बेबुनियाद आरोप लगाया जा रहा है, तो मुख्यमंत्री को चाहिए कि इस पूरे मसले पर जांच करवाई जाए। लेकिन जांच तब अच्छी होगी जब मंत्री इस्तीफा दें। आपको याद होगा जब आप इस मामले में आपको बता दें, जब लाल कृष्ण आडवाणी और जॉर्ज फर्नांडिस जब थे और उस वक्त जब उन दोनों पर आरोप लगा था, दोनों लोगों ने इस्तीफा दिया और उसके बाद आडवाणी ने कहा था कि अगर मैं इस पूरे आरोप में अगर बरी हो जाता हूं तो फिर मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए। तो यहां पर वर्तमान सरकार को भी इस, इसी लाइन लेंथ पर चलने की जरूरत है, क्योंकि कई ऐसे गंभीर सवाल मंत्रिमंडल में कई ऐसे नेताओं पर उठ रहे हैं। तो नीतीश कुमार को चाहिए कि अपने मंत्री से इस्तीफा लें और इस पर जो जांच होनी चाहिए ये जांच निष्पक्षता से की जाए और अगर मंत्री दोषी नहीं है तो उन्हें फिर मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए। और शायद यही कोशिश है विपक्ष के नेताओं की और तेजस्वी यादव की कि एक बार फिर सरकार को कटघरे में खड़ा किया जाए और सरकार पर यह दबाव बनाया जाए कि वो अपने मंत्री से इस्तीफा लें, क्योंकि वो लगातार तेजस्वी कह रहे हैं कि एक नहीं कई ऐसे कई ऐसे मंत्री हैं जिन पर कई गंभीर आरोप हैं, वो दागी हैं। और वैसे स्थिति में वैसे लोगों को, वैसे नेता को मंत्रिमंडल में शामिल करना सरकार के जो सुशासन का जो दावा किया जा रहा है उस सुशासन पर एक बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है। और ऐसे में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी चाहिए, जो उनका एक सबसे बड़े सबसे बड़ी जो कह सकते हैं पूंजी है, जो ईमानदारी है और सुशासन है, उस पर सवाल खड़ा हो रहा है।
यादव लगातार जो आरोप लगा रहे हैं, Tejashwi Yadav जो लगातार आरोप लगा रहे हैं, साफ तौर पर देखा जाए कि तेजस्वी यादव जो लगातार आरोप लगा रहे हैं, इस बीच देखा जाए कि election watch for association for democratic reform research जो आया था, उस रिसर्च में भी साफ तौर पे आया था कि जो पहले चौदह मंत्री बने थे उसमें से आठ के खिलाफ गंभीर मामले दर्ज हैं, उसी में एक मेवालाल चौधरी थे। ऐसे में जो उनके ऊपर कार्रवाई हुई या फिर उनको अपना पद छोड़ना पड़ा, ऐसे में लगता है कि क्या एक बार फिर से संकट है रामसूरत राय के लिए?
इसी को आधार बनाया है तेजस्वी ने और इसी आधार को हथियार बनाया है। उन्होंने कहा है, आप देखेंगे तेजस्वी यादव चाहे विधानसभा के अंदर या विधानसभा के बाहर जब भी सरकार को घेरते हैं तो ये एक लाइन जरूर बोलते हैं और वो ये बोलते हैं कि अब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी बुजुर्ग हो गए हैं और ये एक मजबूर मुख्यमंत्री हैं, ये अपनी कुर्सी बचाने के लिए किसी भी तरह का समझौता कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
और वो इसी का को आधार बनाते हैं और कहते हैं कि अपनी कुर्सी बचाने के लिए इस तरह दागी और आपराधिक किस्म के जो राजनेता हैं उनसे उन्होंने समझौता किया है और उनको मंत्रिमंडल में शामिल किया है। और आज जो खबरें एक एक करके आ रही हैं कि एक मंत्री के नाम जब आ रहे हैं तो ये प्रतिपक्ष का जो आरोप है, प्रतिपक्ष के नेता का जो आरोप है, वो आरोप कहीं ना कहीं लोगों को सोचने पर मजबूर कर देता है कि क्या वाकई में वर्तमान में जो मुख्यमंत्री हैं वो क्या मजबूत मुख्यमंत्री हैं, या जो दो हज़ार पाँच का उनका दौर था, दो हज़ार दस का जो दौर था, उस जो अपने क्विक डिसीजन के लिए जाने जाते थे मुख्यमंत्री, यहाँ पर इस इस बार जो उन्होंने शपथ लिया है, शपथ लेने के बाद जो उनकी जो कार्यशैली से सामने आई है तो निश्चित रूप से इन पर कई सवाल खड़ा करता है।
बिल्कुल बिल्कुल
आपको याद होगा हाल के दिनों में मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ और तकरीबन एक महीने तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया। तो ये कहीं ना कहीं सरकार और सिस्टम पर एक बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है कि ऐसे हालात में मुख्यमंत्री कैसे आगे और तकरीबन साढ़े चार साल शासन चलाएंगे। ये एक बड़ा प्रश्न है कि जब लगातार मंत्रियों पर आरोप लग रहे हैं और एक एक कर मंत्री के जो आरोप हैं सामने आ रहे हैं जनता के बीच में, तो सब, सबसे बड़ा सवाल ये है कि आप मुख्यमंत्री हैं, आप जनता ने आपको चुना है, जनता का आपको आप पर भरोसा है, तो अगर इस तरह के आप कोई भी कार्य उठाते हैं अपने इस तरह के लोगों को।
बिल्कुल सर, एक बार हम आपको रोकना चाहेंगे। यहाँ पे तेजस्वी यादव कुछ बोल रहे हैं तो उनसे सीधे सुनेंगे। तेजस्वी यादव कुछ बोल रहे हैं जो कि राज्यसभा के, माफ कीजिएगा, राजभवन के बाहर है।
जब हम प्रूफ पेश कर रहे हैं तो आप रखने नहीं दे रहे हैं।
विधानसभा अध्यक्ष ये भी कह रहे हैं कि सोमवार को शायद इस पर मीटिंग होने वाली है सर्वदलीय।
सोमवार को सर्वदलीय बैठक होगी, लेकिन हमारे पास जो साक्ष्य मिला, जहां धमकी दी जा रही है उनके परिजनों को मारने के, अमरेंद्र जिन जो है उनके भाई जो जिसके साथ कुशवाहा जिसके साथ हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसको मारने की धमकी दी गई। मतलब वो मर जाए, हमला हो जाए, तब हम जो है जागे। आप कभी भी बैठक बुला सकते थे, अभी बुला सकते थे बैठक। हमने यही तो स्पीकर से जाके बोला कि भाई बैठक है तो उसको पहले आज बुला लीजिए, मंत्री भी मौजूद है, हम भी मौजूद है, आज ही बहस हो जाए।
आपको लगता है
ये बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा। अगर किसी मंत्री पे, पहले भी मेवालाल लगातार हिरासत मंत्री जो है दागी है, कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। मुकेश सहनी के भाई उद्घाटन करते चले जा रहे हैं, कोई कार्रवाई नहीं की गई है। ये तो संरक्षण ही देना हुआ, यानी ये सिद्ध होता है कि नीतीश कुमार शराब माफिया नंबर वन है।
ये क्या रामसूरत राय की गिरफ्तार बर्खास्तगी को लेकर?
अरे बर्खास्तगी सरकार बताए ना, निर्दोष है तो हिम्मत है तो पेश करे ना एग्रीमेंट का पेपर कि लीज पे था, भी तो
कभी भी
कहाँ पेश कर रहे हैं? और एग्रीमेंट होगा तो ट्रांजैक्शन हुई होगी दो अकाउंटों के बीच, वो भी पेश करें।
एफ I R हुआ है, तेरह लोग।
तेजस्वी यादव।
तौर पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने उन्हें बर्खास्त करने की मांग की है, उन्होंने उन्हें हटाने की मांग कर रहे हैं और लगातार आप देख सकते हैं किस तरीके से वो राज्य भवन के बाहर बैठे हुए हैं। उनके साथ उनका पूर, पूरा जो कुनबा है, उनके जो राजद के जो नेता हैं वो लगातार, और यहाँ पे सैकड़ों लोग हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से तस्वीरें आ रही हैं और यहाँ पर मंत्री को हटाने की बात की जा रही है। जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने बात किया, उस दौरान उन्होंने साफ कहा कि उनको मंत्री पद से हटाए बिना वो हटने वाले नहीं है, वो मानने वाले भी नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने जो आरोप लगाए हैं, गंभीर आरोप है शराबबंदी को लेकर के, जहां एक तरफ सरकार जो है वो अपना पीठ थपथपा रही है, ऐसे में जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष ने दो दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था उसमें उन्होंने दावा किया था और एक रिपोर्ट भी दिखाया था जिसमें यह जानकारी थी कि तीस लाख लीटर जो है शराब का अब तक बिहार में आयात हो चुका है। तो ये कहीं ना कहीं बड़ा सवाल उठता है कि जिस तरीके से शराबबंदी को लेकर के लगातार जो बातें कही जाती है सरकार के तरफ से, जो दावे किए जाते हैं, जो वादे किए जाते हैं, ऐसे में अब नेता प्रतिपक्ष सरकार को उसी शराबबंदी पर घेरने निकले हैं जिस पर सरकार जो है वो अपना पीठ थपथपाती नजर आती है। और ऐसे में अब विपक्ष को कहीं ना कहीं मंत्री एक मिल गए हैं जिनके ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं। हालांकि आरोप उनके भाई के विद्यालय में जो कि जमीन इनके नाम पर है, और उस मामले को लेकर के अब जो सरकार है वो कहीं ना कहीं बैकफुट पर नजर आ रही है, तो दूसरी तरफ विपक्ष जो है फिलहाल मजबूती में है। और ऐसे में अब नेता प्रतिपक्ष जो सदन से सीधे निकले हैं और राज्य भवन जा रहे हैं, उन्हें राज्यपाल से मिलना है, लेकिन अब तक उन्हें अनुमति मिल पाती है कि नहीं राज्यपाल से मिलने की, तो देखने वाला वक्त होगा। लेकिन जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नेता प्रतिपक्ष जो है वो अपने नेताओं के साथ राजभवन के बाहर बैठे हुए हैं, जो गोलंबर है वहां बैठे हुए हैं और उनके साथ सैकड़ों नेता वहां मौजूद है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरीके से नेता प्रतिपक्ष अपने विधायकों के साथ वहां बैठे हुए हैं। हालांकि हंगामे के बीच सदन जो है वो स्थगित है और फिलहाल अभी जो सभी नेता हैं वो लगातार राजभवन के बाहर बैठे हुए हैं। और एक बार फिर से चलते हैं हम अपने संपादक सर के पास, राजेश सर के पास, और उनसे जानेंगे, सर ये तस्वीरें आखिर क्या बयां करती है? नेता प्रतिपक्ष कहते हैं कि बिना हटाए हम मानेंगे नहीं।
बिल्कुल, उन्होंने एक लाइन जो कहा लास्ट में, उन्होंने जो एक लाइन कहा कि जब तक उन्हें हटाया नहीं जाएगा तब तक हम हटेंगे नहीं। प्रश्न साफ है कि अब गेंद मुख्यमंत्री के पाले में है, गेंद अब कैबिनेट के पाले में है, गेंद अब एन डी ए के पाले में है।
बिल्कुल
आखिर इस पूरे मसले को कैसे नीतीश कुमार हैंडल करते हैं, एक बड़ा प्रश्न है, क्योंकि शराबबंदी नीतीश कुमार का सबसे बड़ा ड्रीम प्रोजेक्ट है और उसके बावजूद अगर उनके मंत्री पर इस तरह के आरोप लग रहे हैं तो ये सोचने का विषय है।
बिल्कुल
आज भी आप देखेंगे मीडिया में लगातार ये खबर है कि जहां शराब पकड़ी जाएगी या तो वहां थाना खोला जाएगा या फिर वहां विद्यालय खोला जाएगा। और आप जिस तरह से आज नहीं करोड़ों के रुपए के आ, कह सकते हैं कि तस्करी हो रही है शराब की, लेकिन उसके बावजूद भी अगर शराबबंदी पर लगाम नहीं लग रहा है तो ये सीधा सीधा कहीं ना कहीं सरकार पर सवाल खड़ा कर रहा है कि सरकार आखिर क्या कर रही है, उनका सिस्टम क्या कर रहा है, उनकी पुलिस क्या कर रही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसी मुद्दे को घेरा है, इसी मसले पर उन्होंने घेरा है तेजस्वी यादव ने, और साफ कहा है कि या तो मंत्री को हटाएं और जब तक मंत्री को नहीं हटाया जाएगा हम यहाँ से नहीं हटेंगे। प्रश्न ये उठता है कि इस तरह के आरोप आप
लेकिन सवाल ये भी सवाल ये भी उठता है सर, जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने इस बात का दावा किया और रिपोर्ट भी दिखाई थी, एक रिसर्च रिपोर्ट दिखाया था जिसमें उन्होंने कहा था कि बिहार में तीस लाख लीटर शराब का आयात हो चुका है। सवाल ये भी तो उठता है ना, क्योंकि जिस तरीके से सरकार जो अपना पीठ थपथपाती है शराबबंदी को लेकर। बिल्कुल सर, सुन पा रहे मुझे? तो बिल्कुल आपको बता दूं कि नेता प्रतिपक्ष जो है वो आज मानने को तैयार नहीं है और ऐसे में उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जब तक मंत्री को हटाया नहीं जाएगा उनके पद से तब तक वो मानने वाले नहीं है। ऐसे में अब जो गेंद जो है वो सरकार के हाथ में है, वो मुख्यमंत्री के हाथ में है कि क्या वो साफ तौर पर जो उनके मंत्री हैं उनको पद से हटाती है। लेकिन जहां एक तरफ यह भी बड़ी बात होगी कि अगर विपक्ष के इस विरोध के बाद से सरकार जो है वो अपने मंत्री को हटा देती है तो विपक्ष कहीं ना कहीं एक बार फिर से मजबूती के साथ जो है, पहले से ही बिहार सरकार जो है, सरकार और विपक्ष जो है दोनों एक साथ मजबूती में है। ऐसे में विपक्ष की मजबूती कहीं ना कहीं सरकार को बैकफुट पर लाने के लिए पूरी तरीके से तैयार है और स्थिति भी ऐसी बनती जा रही है क्योंकि जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष ने कह दिया है कि वो जब तक मंत्री को इस्तीफा नहीं हो जाता तब तक वो यहां से नहीं हटेंगे। हालांकि वो राजभवन के पास बैठे हुए हैं और वो राज्यपाल से मिलने के लिए लगातार कोशिश कर रहे हैं और हालांकि राज्यपाल से मिलने के लिए प्रोटोकॉल है और उससे पहले अनुमति लेनी पड़ती है और शायद उनके पास अनुमति नहीं है, जिसके कारण वो राजभवन के बाहर बैठ चुके हैं। और उन्होंने जिस तरीके से बात की उसमें उन्होंने कहा कि वो जब तक मंत्री को हटाया नहीं जाएगा तब तक वो वहां से नहीं हटेंगे।
करवे संघर्ष हमारा नारा है। शराब माफिया को संरक्षण देना बंद करो, बंद करो, बंद करो। शराब माफिया को संरक्षण देना बंद करो, बंद करो, बंद करो।
सीधे Tejashwi Yadav जो हैं वो बैठे हुए हैं, उनके साथ उनके मंत, उनके जो विधायक हैं वो भी वहां बैठे हुए हैं और राजभवन के बाहर बैठे हुए हैं ये लोग और लगातार नारेबाजी यहाँ पे चल रही है। तो बिल्कुल आपको बता दूं कि जिस तरीके से तस्वीरें आप साफ साफ तौर पर देख रहे हैं, लाइव तस्वीरें देख रहे हैं कि किस तरीके के वहां पे हालात हैं और राजभवन के बाहर जो है वो नेता प्रतिपक्ष बैठे हुए हैं, उनके साथ उनके पूरे विधायक जो हैं वो भी बैठे हुए हैं। राजद के सैकड़ों लोग यहाँ पे नेता भी दिख रहे हैं और जिस तरीके से ये तस्वीरें उभर के सामने आ रही है, हम सीधे जुड़ेंगे अपने सहयोगी अविनाश से जो कि सीधी तस्वीरें वहां से दिखा रहे हैं। और अविनाश, क्या हालात है वहां पे, नेता प्रतिपक्ष मानने को तैयार नहीं है?
बिल्कुल, देखिए निर्भय, जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष अपने तमाम जो महागठबंधन घटक दल के जो विधायक हैं, जो सदस्य हैं, उनके साथ राजभवन के ठीक सामने बैठे हुए हैं।
बिल्कुल
हालांकि राज्यपाल से मिलने का कोई समय नहीं लिया गया है, इसलिए मुलाकात जो होने की संभावना है वो कम बताई जा रही है। और अभी नेता प्रतिपक्ष के साथ उनके बड़े भाई तेज प्रताप यादव और माले के साथ साथ तमाम जो विरोधी दल के विधायक हैं वो यहाँ बैठे हुए हैं।
बिल्कुल
नारेबाजी चल रही है नीतीश कुमार के खिलाफ और शराबबंदी कानून को लेकर भी जमकर नारेबाजी की जा रही है। निर्भय, जिस तरीके से अभी राजद के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र ने मीडिया से बातचीत की, उनका साफ तौर पर कहना है कि राम सूरत राय से इस्तीफे की वो मांग करते हैं।
बिल्कुल।
<clears throat> उनके यहाँ शराब की जिस तरीके से है और उसके पुख्ता सबूत हैं और जिसको सदन के पटल पर भी रखा गया है, जिसको नेता प्रतिपक्ष ने रखा है और इसके एवज में वो मंत्री रामसूरत राय के इस्तीफे की मांग करते हैं, लेकिन अभी तक किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है, जिसको लेकर अभी राजभवन के ठीक सामने नेता प्रतिपक्ष अपने तमाम जो विरोधी दल के सदस्य हैं उनके साथ बैठे हुए हैं, लेकिन अभी किसी प्रकार की कोई भी बातचीत आगे नहीं बढ़ पाई है।
क्या लगता है अविनाश, राज्यपाल से मिलने के लिए जो समय की मांग की जाती है उसके लिए भी प्रतिपक्ष की तरफ से कुछ कोशिशें की जा रही हैं?
भाई वीरेंद्र, नहीं, अभी एक तरीके से यहाँ पर विरोध दर्ज कराया जा रहा है और सीधे तौर पर भाई वीरेंद्र जो मुख्य प्रवक्ता है राजद के, वो जब आए थे मीडिया से बातचीत की उन्होंने, उनका सीधे तौर पर कहना है कि राजभवन से अभी किसी तरीके का समय नहीं लिया गया है, अगर मिलने की बात होती है तो समय लेकर फिर से मुलाकात किया जाएगा, लेकिन अभी हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं और ये प्रोटेस्ट चलता रहेगा। तो निर्भय देखिए अब आगे किस तरीके से रणनीति होती है इसके बारे में हम लगातार अपने दर्शकों को बताते रहेंगे। निर्भय
अविनाश, जिस तरीके से कहते हैं कि जहां एक तरफ विपक्ष मजबूत हो तो सरकार अपने दायरे में चलता है, ऐसे में लगता है कि जिस तरीके से बिहार में विपक्ष की मजबूती दिख रही है, कहीं ना कहीं ये नहीं लगता है कि सरकार को इसके लिए कदम को झुकाने पड़ेंगे?
अब बिल्कुल देखिए जिस तरीके से निर्भय नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने जो सबूत पेश किए हैं, जो फोटो दिखाया है और जिस तरीके से रामसूरत राय ने ये कहा था कि उस स्कूल से उनका कोई सरोकार नहीं है और वो चैलेंज करते हैं कि अगर कोई सरोकार होगा तो फिर आगे की बात की जाएगी। तो अब उसी बात को लेकर कि किस तरीके से जो तस्वीरें नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने आज की सुबह की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रही उनकी नौ बजे उन्होंने भी किया था, उसमें तस्वीरें उन्होंने जारी की थी और सदन में भी इसको लेकर हंगामा हुआ, सदन की कार्रवाई भी स्थगित हो गई और ठीक सदन की कार्रवाई जैसे ही स्थगित हुई उन्होंने राजभवन मार्च किया, अपने तमाम विरोधी दल के सहयोगियों के साथ वो यहाँ पर पहुंचे हैं और यहाँ पर बैठे हुए हैं। आ, इंतजार है कि अब कब बातचीत करते हैं, क्या कुछ कहते हैं। हालांकि जो राजद के मुख्य प्रवक्ता भाई वीरेंद्र है उन्होंने बातचीत की, उन्होंने बताया कि वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और जब तक रामसूरत राय का इस्तीफा नहीं लिया जाता, उनको मंत्रिमंडल से बाहर नहीं किया जाता है, तब तक ये चलता रहेगा।
अविनाश, आपसे एक सवाल जानेंगे, जिस तरीके से विपक्ष ने इससे पहले जो शिक्षा मंत्री थे मेवालाल चौधरी, उनको दबाव के बाद उनको हटा दिया गया, ऐसे में ये जो दबाव है ये कहीं ना कहीं ऐसा नहीं लगता है कि मंत्री के लिए ये मुश्किल खड़ा कर सकता है?
अब बिल्कुल जिस तरीके से अब जो सबूत हैं, जिस तरीके से जो तेजस्वी यादव अपनी बातें कह रहे हैं कि क्या कुछ होगा, किस तरीके से स्थितियां परिस्थितियां बदलेंगी, उसको लेकर तो अब आने वाला समय बताएगा कि किस तरीके से, हालांकि सरकार किस तरीके से इसको लेती है या आगे की कार्रवाई कैसे होती है, क्योंकि देखिए शराबबंदी कानून यहाँ पर लागू है और शराब किसी के भी संपत्ति से मिलता है तो उसके खिलाफ तो कार्रवाई होनी ही है, होनी होगी ही होगी, ये मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का खुद ये कहना है।
बिल्कुल
तो इस तरीके से जो स्थितियां हैं उस पर अब ये देखना होगा कि आगे क्या कुछ कहते हैं, सरकार की किस तरीके से भूमिका आती है। और आज तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है, रामसूदन रामसूरत राम बिल्कुल रामसूरत राय की एक पीसी भी करने वाले हैं वो।
रामसूरत राय बिल्कुल करने वाले मंत्री।
अब उस दौरान वो क्या कुछ कहते हैं, किस तरीके से स्थितियां बदलती हैं, परिस्थितियां बदलती हैं, ये तो अब समय बताएगा। निर्भर।
बिल्कुल अविनाश, लगातार आप नजर बनाए रखिए, आपसे फिर से जुड़ेंगे और जानेंगे कि किस तरीके के और हालात हैं। लेकिन जिस तरीके से नेता प्रतिपक्ष जो है वो लगातार राजभवन के बाहर बैठे हुए हैं, हालांकि वहां पे प्रोटेस्ट जारी रहेगा। जिस तरीके से अविनाश ने जानकारी दी कि वहां पे साफ तौर पे बीजेपी के विधायक जो है भाई वीरेंद्र, उन्होंने भी, माफ कीजिएगा राजद के जो विधायक है भाई वीरेंद्र, उन्होंने भी साफ तौर पे कहा कि जब तक ये प्रोटेस्ट चलता रहेगा तब जब तक मंत्री जो है उनका इस्तीफा नहीं ले लिया जाता। हालांकि अब ये तस्वीरें बयां करेगी कि आगे क्या कुछ होता है, क्योंकि सरकार के हाथ में अब सब कुछ है, मुख्यमंत्री के हाथ में अब सब कुछ है, क्योंकि आखिर वो क्या करते हैं। लेकिन जिस तरीके से विपक्ष जो है वो लगातार विरोध कर रहा है, इस विरोध के बाद लेकिन दूसरी तरफ तीन बजे जो बिहार सरकार के मंत्री हैं रामसूरत राय, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात की जानकारी देने की बात कही है कि वो जानकारी देंगे कि वो किस तरीके से बेगुनाह है। हालांकि मुजफ्फरपुर में भी जो उन्होंने साफ तौर पे कहा था कि वो अगर इस मामले में दोषी हैं तो वो अपने मंत्री पद से ही नहीं बल्कि जीवन से भी इस्तीफा दे देंगे। ऐसे में देखने वाली बात होगी। लेकिन यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद भी इस खबर पर लगातार जारी है।